Welcome back to civil structure Tech-Guruji YouTube channel. Here engineer Hari. आज हम Ram Mandir के बारे में देखेंगे, जिस भव्य मंदिर का आज 22 January 2024 को Prime minister Narendra Modi, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री SHREE Yogi और देश विदेश से एवं भारतवर्ष से आए कोने-कोने से प्रमुख संत एवं प्रमुख लोगों के बीच बड़े धार्मिक उल्लास के साथ इनकी pranpratistha संपन्न हो गई। तो हम Ram Mandir की चर्चा करेंगे कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से और उसमें किन-किन कंस्ट्रक्शन एजेंसियों के योगदान हुई, उसके अलावे इनका जो सिलसिलेवार ढंग से किस तरह से Ram Mandir बनाने में क्या-क्या अड़चने आई, तो शुरू से लेके अंत तक इस वीडियो को देखें ताकि इसकी जानकारी आपको प्राप्त हो सके। Ram Mandir मस्जिद बनने के 330 साल बाद शुरू हुई थी हक की जंग। 134 साल चली कानूनी लड़ाई की यही पूरी कहानी। भगवान राम की नगरी Ayodhya में 22 January को Shri Ram मंदिर में रामलला की pranpratistha आज संपन्न हुई। मंदिर के उद्घाटन के साथ ही Ayodhya में बना Ram Mandir भारत समेत दुनिया भर में फैले हिंदुओं के लिए आस्था का बड़ा केंद्र बनकर उभरेगा। आज जो भव्य Ram Mandir आकार ले रहा है, उसके पीछे दशकों तक चली लंबी कानूनी लड़ाई है। Ayodhya में Ram Mandir निर्माण का सफर काफ़ी चुनौती भरा रहा। Babri विवाद, अदालतों में चली लंबी लड़ाई और फिर शीर्ष अदालत के फैसले के बाद मंदिर का निर्माण शुरू हुआ। अब देशवासियों का 22 January का इंतजार अब खत्म हो गया है। आज जो है रामलला मंदिर में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा और अन्य सेवकों द्वारा, सभी देश से आए हुए महंतों द्वारा इसकी कार्यक्रम जो है आज संपन्न हुई। राम, राम लला का अब Ayodhya में Ram Mandir में pranpratistha का कार्यक्रम संपन्न हो चुका है। मंदिर आज के निर्माण और pranpratistha के पहले कई दशक से चली आ रही सिलसिलेवार ढंग से सभी जो विस्तृत घटनाओं का हम इस वीडियो में देखेंगे। इसके बाद न्यायालय की लखनऊ खंडपीठ में गुहार लगाई गई थी कि भगवान भूखे हैं, राम भोग की अनुमति दी जाए। करीब 25 दिन बाद 1 January 1993 को न्यायाधीश हरिनाथ तिलहरी ने दर्शन पूजन की अनुमति दे दी। 7 January 1993 को केंद्र सरकार ने ढांचे वाले स्थान और कल्याण सिंह सरकार द्वारा न्यास को दी गई भूमि सहित यहाँ कुल 67 एकड़ भूमि का अधिग्रहण कर लिया गया। सन 2002 में हाई कोर्ट में शुरू हुई मालिकाना हक की लड़ाई। अप्रैल 2002 में उच्च न्यायालय की लखनऊ खंडपीठ ने विवादित स्थल का मालिकाना हक तय करने के लिए सुनवाई शुरू की।
उच्च न्यायालय ने 5 मार्च 2003 को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को संबंधित स्थल पर खुदाई का निर्देश दिया। 22 अगस्त 2003 को पूरा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने न्यायालय को रिपोर्ट सौंपी। इसमें संबंधित स्थल पर जमीन के नीचे एक विशाल हिंदू मंदिर का ढांचा होने की बात कही गई। सन 2010 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने दिया ऐतिहासिक फैसला। 30 सितंबर 2010 को इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने इस स्थल को तीनों पक्षों श्री रामलला विराजमान, निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड में बराबर बराबर बांटने का आदेश दे दिया। न्यायाधीशों ने बीच वाले गुंबद के नीचे जहां मूर्तियां थी उसे जन्म स्थान माना। इसके बाद मामला जो है सर्वोच्च न्यायालय में पहुंची। 21 मार्च 2017 को सर्वोच्च न्यायालय ने मध्यस्थता से मामले सुलझाने की पेशकश की। दोनों पक्ष राजी हो तो वह भी इसके लिए तैयार है। अब 2017 में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मध्यस्थता की पेशकश Ayodhya में Ram Mandir जन्मभूमि की लड़ाई अब देश की सर्वोच्च न्यायालय अदालत तक जा पहुंची थी। 21 मार्च 2017 को सर्वोच्च न्यायालय ने मध्यस्थता के मामले में सुलझाने की पेशकश की। यह भी कहा कि दोनों पक्ष राजी हो तो वह भी इसके लिए तैयार है। अब देखिए सन 2019 में सुप्रीम कोर्ट फैसला और मंदिर निर्माण का रास्ता साफ। 6 अगस्त 2019 को सर्वोच्च न्यायालय ने प्रतिनिधि सुनवाई शुरू की और 16 अक्टूबर 2019 को सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई पूरी हुई और कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया। इससे पहले 40 दिन तक लगातार सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की। 9 नवंबर 2019 को 134 साल से चली आ रही लड़ाई में अब वक्त था अंतिम फैसले का। 9 नवंबर 2019 को सर्वोच्च न्यायालय ने संबंधित स्थल को Shri Ram जन्मभूमि माना और 2.77 एकड़ भूमि रामलला के स्वामित्व की मानी। वहीं निर्मोही अखाड़ा और सुन्नी वक्फ बोर्ड के दावे को खारिज कर दिया। इसके साथ ही कोर्ट ने निर्देश दिया कि मंदिर निर्माण के लिए केंद्र सरकार तीन महीने में ट्रस्ट बनाए और ट्रस्ट निर्मोही अखाड़े के एक प्रतिनिधित्व के द्वारा ही उनको भी शामिल करे। इसके अलावा यह भी आदेश दिया गया कि उत्तर प्रदेश की सरकार मुस्लिम पक्ष को वैकल्पिक भूमि के रूप में मस्जिद बनाने के लिए पाँच एकड़ भूमि भी उपलब्ध कराए। यह आदेश दिया सुप्रीम कोर्ट ने। 2020 को Ayodhya में मंदिर की आधारशिला के साथ निर्माण शुरू की गई। सात दशकों से चली आ रही कानूनी लड़ाई भी समाप्त हो गई। अब बारी थी निर्माण की। 5 फरवरी 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Ayodhya में मंदिर निर्माण के लिए राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की घोषणा की। ठीक छः महीने बाद 5 अगस्त 2020 को Ayodhya में Ram Mandir की आधारशिला रखी गई, जिसमें PM Modi भी शामिल हुए।
2024 को भव्य मंदिर में रामलला की pranpratistha एक साल से चली आ रही लड़ाई के बाद अब Ayodhya में भव्य मंदिर का निर्माण लगभग खत्म हो चुका है। Ramjanmbhumi पर मंदिर के पहले चरण का काम पूरा हो गया। 22 जनवरी 2024 की वह ऐतिहासिक दिन भी आ गई जब मंदिर में भगवान राम की pranpratistha संपन्न की गई और यह 23 जनवरी से मंदिर आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। करीब 1800 करोड़ रुपए की लागत से बने Shri Ram जन्मभूमि मंदिर का निर्माण इंजीनियरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर की सबसे दिग्गज कंपनी लार्सन एंड टुब्रो ने की है और फर्दर इनका काम इस पर जारी है। माना जा रहा है कि 1000 साल तक इस मंदिर को आंधी, तूफान, भूकंप या बाढ़ हिला नहीं पाएगी। इसमें लोहे का इस्तेमाल नहीं किया गया है। एल एन टी के अलावे भी कई कंपनियां और संस्थानों ने Ram Mandir के सपने को साकार करने में काफ़ी योगदान दिया है। अब हम देखते हैं कि कौन से कौन से कंपनियां इस Ram Mandir के निर्माण में सहयोग की है या कर रही है। तो Ram Mandir के निर्माण का काम मुख्यतः देश की सबसे दिग्गज company Larsen and Toubro L N T को सौंपा गया है। यह कंपनी देश विदेश में कई अहम प्रोजेक्ट बना चुकी है। इसमें गुजरात के सरदार पटेल की मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी, अहमदाबाद की दुनिया की सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, राउरकेला में दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम, मुंबई का अटल सेतु शामिल है। Shri Ram जन्मभूमि की तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय का दावा है कि 15 साल पहले इस कंपनी के साथ Ram Mandir के निर्माण का पर चर्चा हुई थी, जब कंपनी के प्रमुख ए एम नाइक ने इसे बनाने का वादा किया था। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए Shri Ram जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट का ने टाटा कंसल्टेंसी इंजीनियर्स लिमिटेड की सेवाएं ली थी। इस कंपनी को इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े बड़े प्रोजेक्ट को मैनेजमेंट करने के कई साल का अनुभव प्राप्त है। किसी भी ढांचे के नींव के लिए सबसे अहम होती है Ram Mandir के मिट्टी की जांच और एनालिसिस। इसकी जिम्मेदारी central board building research institute CBRI जो रुड़की में है, उन्होंने निभाई है मिट्टी टेस्टिंग की जांच और एनालिसिस, क्योंकि नींव बनाने में जो सॉइल टेस्टिंग है उसकी रिपोर्ट्स है काफ़ी उसके काम देते हैं, क्योंकि इसकी नींव इतनी मजबूत बनाई गई है कि सदियों तक इसमें कोई हिला नहीं सकता है इसको। सीबीआरआई साल 2020 में इसकी शुरुआत कर दी थी और राम से Ram Mandir के स्ट्रक्चरल डिजाइन, सूर्य तिलक मैकेनिज्म के डिजाइन और मंदिर के फाउंडेशन के डिजाइन का काम इस संस्थान को सौंपा गया था।
National geophysics research institute NGRI ने Ram Mandir के निर्माण स्थल के जियोलॉजिकल मेकअप को समझाने में अहम भूमिका निभाई। एडवांस जियोफिजिकल टेक्निक्स का इस्तेमाल करने, करते हुए Ram Mandir के निर्माण स्थल की एक एक परत का अध्ययन किया गया और संभावित जोखिमों की पहचान कर कंस्ट्रक्शन इंजीनियर को सुझाव दी गई। इंस्टीट्यूट से मिले सुझाव के बारे में प्रोजेक्ट के रास्ते में आने वाली संभावित अड़चनों को दूर करने में काफ़ी मदद मिली। इसके अलावा आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी गुवाहाटी और आईआईटी मद्रास ने भी Ram Mandir के निर्माण में काफ़ी सहयोग किया। इनमें स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग, मटेरियल साइंस और भूकंप रोधी डिजाइन शामिल है। इन संस्थाओं ने Ram Mandir के निर्माण में परंपरागत विधाओं के साथ साथ अत्याधुनिक तकनीक का भी इस्तेमाल किए और किया जा रहा है। Ram Mandir के निर्माण में हजारों कारीगर, इंजीनियर्स, मजदूर और बाकी जो स्टाफ्स है, admin staff A to Z, उनके जो सिक्योरिटी गार्ड्स, सभी स्तर पर, छोटे बड़े स्तर से सभी का एक बहुत अच्छा टीम बना करके उस पर रात दिन काम करने के बाद में ही Ram Mandir एक समय के अनुसार भव्य रूप से तैयार हो गई है। जो इसके अलावा समय समय पर फंड की आपूर्ति, मटेरियल की आपूर्ति के लिए budgeting central government as well state government, local administration सभी ने मिलकर सहयोग किया, अन्यथा ये मंदिर बनाना संभव नहीं था इन टाइम। एक समय के अनुसार भव्य रूप से तैयार हो गई है, जो कि विश्व में और भारतवर्ष के लिए एक अनमोल धरोहर के रूप में साबित होगी और यह आस्था का, हिंदू धर्म के एक आस्था का प्रतीक मानी जाएगी, जो कि हजारों हजारों साल तक यह चलेगी। हर एक पत्थर में ऐसी महीन कारीगरी की गई है कि पत्थर भी बोल उठे हैं। इसकी मिसाल विश्व में कहीं देखने को नहीं मिलेगा। इस तरह से Ram Mandir के बारे में हमने कुछ चर्चा किया। उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप जरूर संतुष्ट होंगे। यदि आप इस चैनल में नए हैं तो you are requested to put your comments, कुछ रह जाए तो like and subscribe the channel so that you will able to get all the video in time. Thank you very much. I am Engineer Hari. A brief introduction about me. I am a postgraduate structural engineering and civil engineering, more than 25 years experience in the structural construction and management field. My hobby is also in stock investment and financial market. Thank you very much. Jai Hind.